नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं तरबूज में फल फूल की जो संख्या अभी कम आने को स्थिति देखने को आ रही है। हर जगह प्लाट में जो फल फूल है वो काफ़ी कम हमको देखने को मिल रहे हैं। तो किसान भाई उसको किस प्रकार से हम बढ़ा सकते हैं, इसके लिए हमको क्या करना चाहिए, कौन सा मौसम, जैसे कि हम मौसम की हम बात कर लेते हैं। मौसम अभी जो है वो बहुत ही बेकार मौसम चल रहा है तरबूज और डंगरे के लिए, कोई भी फसल के लिए। बारिश हो रही है, बारिश जैसे कि आप देख सकते हो पूरा मौसम अभी ढका हुआ है यहाँ पे, और हम जो बारिश का यानी कि प्रकोप देखने को मिल रहा है, जिसके कारण जो सारी फसल है वो स्ट्रेस में जा चुकी है, यानी कि फसल में कोई ग्रोथ नहीं है, किसी प्रकार का कोई मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा है, फसल खराब हो रही है, रोग आ रहा है, कई प्रकार के रोग देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देखोगे कि सबसे ज़्यादा ये जो रोग मिल रहा है, जो पुरानी पत्तियाँ हो रही है वो जल रही है, पुरानी पत्तियाँ जलकर ये सूख कर खराब हो रही है। तो ये पत्ती के बारे में हमने अभी वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको जाकर देख सकते हैं। अभी हम बात करने वाले किसान भाइयों फल फूल की संख्या को कैसे आप बढ़ा सकते हो, फल फूल के लिए आपको कौन सा स्प्रे करना है और मौसम इस प्रकार से है तो आपको किस प्रकार से कौन सा स्प्रे करना है और किस प्रकार से आप अपनी फसलों को बचा सकते हो। तो किसान भाइयों अभी आप देख सकते हो कि हमारे जो फल फूल है वो काफ़ी मात्रा में सेट हो चुके हैं और अभी हम इसमें स्प्रे कर रहे हैं। स्प्रे के लिए हम इसमें जो टॉनिक का इस्तेमाल करने वाले उसके बारे में आज बात करने वाले हैं कि भैया हमने कौन सी टॉनिक का इस्तेमाल किया था, क्योंकि इस समय के हिसाब से हमारे जो प्लाट में काफ़ी मात्रा में फल सेट हो चुके हैं। जैसे कि आप देखोगे कि यहाँ पे एक है जी, दो है, यहाँ पे तीन है, चार, और इधर साइड आप देखोगे तो काफ़ी मात्रा में आने फल सेट हो रहा है और जो फूल वगैरह भी आ रहे हैं, आप देखोगे ये छोटा सा फूल आया है, ये सब काफ़ी मात्रा में सेट हो रहे हैं। तो इतने इतने अगर फल सेट हो रहे हैं तो ये बहुत पर्याप्त है। जैसे कि आप यहाँ देखोगे यहाँ पे एक फल हमारे पेड़ के कारण ख़राब हो चुका है, तो ये काफ़ी मात्रा में फल सेट हो रहा है। पर कई किसानों भाइयों के यहाँ पे फल सेट बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, बिल्कुल हमको देखने को मिल रहा है। आप दूर दूर तक देखोगे कि काफ़ी मात्रा में हमारे वे फल वगैरह फूल वगैरह सेट है। तो किसान भाई उसके लिए आपको क्या करना है, कौन सी टॉनिक का इस्तेमाल करने वाला है, तो हम पहले प्लाट को हम पूरा घुमा देते हैं आपको कि प्लाट हम किस प्रकार से हमारा प्लाट है और हमने किस प्रकार से इसको बनाया हुआ है। जैसे कि आप देखोगे हमारा जो फल है अभी ये स्थिति में आ चुका है, काफ़ी बड़ा हो चुका है और कई जगह में देखो कि ये देखो इस टाइप में फल आना स्टार्ट हो चुके हैं। और अभी हमारे यहाँ पे स्प्रे भी चल रहा है, जैसे कि आप देखोगे तो हमारे यहाँ पे स्प्रे भी चल रहा है। हमारा वो किसान भाई हमारा ये यहाँ पे अभी स्प्रे की तैयारी कर रहे हैं बढ़िया। तो स्प्रे वगैरह भी चालू है। मौसम बिल्कुल बेकार हो चुका है, मौसम में देखोगे अब बिल्कुल नमी बनी हुई है, जो तरबूज और खरबूजे की फसल के लिए सबसे बेकार मौसम होता है किसान भाइयों। तरबूज और डंगरा इस फसल में बिल्कुल भी नहीं हो पाता है। तो इसमें हम जो स्प्रे करने वाले किसान भाइयों वो स्प्रे है बिंची बिन का। फल फूल के लिए सबसे बेस्ट स्प्रे होता है किसान भाइयों तरबूज और डंगरे में। और मौसम जिस प्रकार से भी ख़राब है तो हम इसमें इस्तेमाल करने वाले फल फूल के लिए बिंची बिन। साथ में हम एक फंगीसाइड का भी उपयोग करेंगे किसान भाइयों। फंगीसाइड का उपयोग इसमें ज़रूर करना है। तो फंगीसाइड में हम ले रहे हैं रेडोमिल गोल्ड। तो बिंची बिन का जो इस्तेमाल करना है वो 10 एम एल करना है 15 लीटर पानी में। रेडोमिल का जो इस्तेमाल करना है किसान भाइयों वो करना है पंद्रह पचास ग्राम पंद्रह लीटर पानी में। साथ में स्पेट्रोसाइक्लिन का उपयोग जरूर करना है। हमने हर वीडियो में बताया है कि मौसम बहुत बेकार है, मौसम में उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल रहा है। तो स्पेट्रोसाइक्लिन जो बैक्टीरिया आता है वो आपकी बहुत सारी फसलों को बचाता है, बहुत सारे फसलों में आपके रोगों को बचाता है। तो किसान भाई उसका उपयोग जरूर करें।
इसका आप उपयोग 10 ग्राम के हिसाब से कर, कर सकते हो, जैसे कि बैक्टीनाशक अलग अलग आते हैं, अलग अलग पाउच आते हैं, कोई पाँच ग्राम का आता है, कोई दस ग्राम का आता है, कोई बीस ग्राम का आता है। अगर एरिस कंपनी का आप प्लांटोमाइसिन लेते हो, ये सौ ग्राम का आता है, इसको उपयोग आप दस ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से करते हो। छोटे पाउच लेते हो तो उनका कॉम्बिनेशन अलग अलग होता है, तो आप दुकानदार से पूछ कर भी इसका उपयोग कर सकते हो। इसका बढ़िया आप स्प्रे करवा दीजिए सुबह या शाम को, तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आपके फल फूल जो सेट हो जाएंगे, रेडोमिल गोल्ड आपके फसलों को जो रोग आ रहा है, पत्ती मुरझाने वाले रोग आ रहा है, पत्ती जल रही है, उससे आपको काफ़ी मात्रा में सपोर्ट करेगा। तो किसान भाइयों, इसका आप स्प्रे ज़रूर लीजिए। नेक्स्ट स्प्रे के बारे में हम बहुत जल्दी बताने वाले हैं। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है तो फसलों को देखते रहिए, ज़्यादा पानी गिरता है तो पानी गिरने के बाद तुरंत आपको स्प्रे लेना है, क्योंकि पाउडरी डाउनी और सबसे ज़्यादा बिल्ड की समस्या आपको देखने को मिल सकती है। तो किसान भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। आने वाले बहुत जल्दी वीडियो बनाने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहे और वीडियो देखते रहे।